इक्विटी शेयर मार्केट में लंबे समय के लिए पैसा कमाना अगर आप चाहते हैं तो आपको अपने भरोसे पे भरोसा तो रखना ही पड़ेगा, आपको अपने कन्विक्शन के ऊपर कन्विक्शन तो रखना ही पड़ेगा। पर इसका मतलब ये बिल्कुल भी नहीं है कि आप मार्केट से लड़े, मार्केट कहे कि बेटा तुम्हारा स्टॉप लॉस हो गया और तुम बोलो मुझे तो मेरे भरोसे में भरोसा है, चाहे स्टॉप लॉस हो जाए, हम अपनी बात को ईगो पे ले जाए, इस तरीके से भी काम नहीं होगा। भरोसे पे भरोसा रखना है, कन्विक्शन पे कन्विक्शन रखना है, जब तक हमारा स्टॉप लॉस सेट नहीं होता। मेरा नाम है Anant Ladha, C F A, C S, C F P, L L B. चलिए शुरू करते हैं अनंत का फंडा का पहला पार्ट, जिसका नाम है मार्केट टुडे। सबसे पहले इंडेक्स के ऊपर नजर डालते हैं। सेंसेक्स 0.13% नेगेटिव, एकदम न्यूट्रल सा रहा। उसी के साथ साथ NIFTY भी न्यूट्रल रहा, 0.10% नेगेटिव, पर 15,800 के नीचे की हमें क्लोजिंग मिल चुकी है। बैंक NIFTY 0.31% नेगेटिव, पर अगर हम मिड कैप की बात करें 1.10% पॉजिटिव। ओवरऑल मार्केट की ब्रेथ आज के दिन काफी ज्यादा अच्छी थी, जो आपके लिए और हमारे लिए पॉजिटिव हो जाता है। 950 से ऊपर शेयर एडवांस हुए, जिसके अगेंस्ट में 820 के ऊपर शेयर डिक्लाइन हुए। एक अच्छा एडवांस डिक्लाइन रेशियो बोल सकते हैं। सेक्टर्स की बात करें तो फार्मा और ऑटो ने बेहतरीन बाउंस किया, आप इधर चेकआउट कर सकते हैं। दो दिन पहले ही हमारी बात हुई थी कि फार्मा में जस्ट बिकॉज डॉक्टर रेड्डी में एक बैड न्यूज है, बाकी सारे स्टॉक्स भी सिंपैथी की वजह से टूट गए। पर जब भी कोई स्टॉक सिंपैथी की वजह से टूटता है उनमें बाउंस आने के चांसेस बने रहते हैं, और यही आपको बताने की कोशिश करी थी। मोर देन दैट अगर समझा जाए ना, इक्विटी शेयर मार्केट में नेगेटिव न्यूज में हमेशा ओवर रिएक्शन होता है और पॉजिटिव न्यूज में अंडर रिएक्शन होता है। इस चीज का ध्यान रखिएगा। मीडिया, पीएससी, आईटी और रियलिटी ने भी अच्छा परफॉर्म किया। जिन सेक्टर ने आज के दिन थोड़ा सा शांति दिखाई उसमें सबसे पहले था मेटल्स, जिसकी बात कल ही हुई थी कि कुछ दिनों के लिए मेटल अब शांत हो सकता है, क्योंकि मेटल्स की एक्सपायरी हुई है एकदम टॉप पे जाके, उसके बाद थोड़ी बहुत सेलिंग आना इस बट ऑब्वियस। उसी के साथ साथ कमोडिटी, फाइनेंशियल सर्विसेज के साथ साथ एनर्जी और प्राइवेट बैंक आज के दिन कमजोर रहे। अगर यूएस फ्यूचर्स की बात करें तो स्लाइटली नेगेटिव हम बोल सकते हैं। विक्स 12.80 पे सोच समझ के ऑप्शंस का काम करना, काम करे वही जहां पे इंपॉर्टेंट सपोर्ट है तो हमारी सक्सेस का रेशियो बढ़ जाएगा। अब मार्केट के मूवमेंट के ऊपर नजर डालते हैं। 15,800 के ऊपर क्लोजिंग हुई थी, मतलब एक गैप ओपनिंग हुई थी। मार्केट ने हाई बनाया 15,862 का, लो बनाया 15,744 का। स्पेशली आखिरी के एक घंटे में एक अच्छा सेल ऑफ देखने को मिला। क्लोजिंग हुई है 15,763 की। आज के दिन जैसे ही मॉर्निंग हुआ था, open for all free Telegram पे भी आपको बताने की कोशिश करी थी कि आज का दिन एकदम न्यूट्रल रह सकता है, पर स्टॉक स्पेसिफिक एक्शन आपको भरपूर मिलेगा। न्यूट्रल रहने का मतलब ये कभी भी नहीं था कि 15,800 के नीचे की क्लोजिंग हो जाती। ये इसलिए था, देखिए आज जिस तरीके का डेटा बना हुआ था, I know पहला दिन था, बहुत ज्यादा डेटा बिल्ड नहीं हुआ था, पर फिर भी 15,800 पे एक अच्छी पुट राइटिंग हो रखी थी, इसीलिए मार्केट का 15,800 के नीचे क्लोज करना एक नेगेटिव पॉइंट हो जाता है। मंडे को यह देखना इंपॉर्टेंट रहेगा क्या पहले एक घंटे में वापस से NIFTY 15,800 के लेवल को क्रॉस करके ऊपर सस्टेन कर पाता है या नहीं। अब चलते हैं नेक्स्ट सेगमेंट पे, जिसका नाम है F I Is and D I Is action.
एफआईआईज और डीआईएस के डेटा आप इधर चेकआउट कर सकते हैं, अभी तक पंच आउट नहीं हुआ है। ओवरऑल फ्यूचर एंड ऑप्शंस की बात करी जाए ना, वहां पे अभी तक टचवुड इस मंथ में एफआईआईज की बहुत ज्यादा नेगेटिव पोजीशंस नहीं बनी है, जैसा कि हमें जून के स्टार्टिंग में मिल रहा था। तो अभी तक एफआईआईज ने बहुत ज्यादा नेगेटिव नहीं हुए। अब आने वाले दो से तीन वर्किंग डेज में हमें यह देखना पड़ेगा कि फ्यूचर एंड ऑप्शंस में एफआईएस किस तरीके का मोमेंटम लेते हैं, किस तरीके की पोजीशंस बनाती है। जो भी होगा आपको अपडेट कर दिया जाएगा। आप चलते हैं नेक्स्ट सेगमेंट पे, जिसका नाम है व्यूअर्स क्वेरी। सबसे पहली क्वेरी ये आ रही है कि अनंत, आपने कहा था कि आप आसबा के थ्रू अप्लाई करते हो किसी भी ipo में, क्या इसका मतलब ये हो गया कि अगर हम यूपीआई के थ्रू अप्लाई करेंगे तो हमें ipo नहीं मिलेगा? ऐसा मैंने बिल्कुल भी नहीं कहा। आसबा के थ्रू अप्लाई करना काफी ईजी है, इसलिए मैं पर्सनली आसबा को यूज करता हूं। बाकी आपकी मर्जी पड़े आप जैसे अप्लाई कीजिए, बट अगर आप यूपीआई के थ्रू अप्लाई कर रहे हैं तो उसको अप्रूव जरूर कर दीजिएगा। बाकी ऐसे कोई भी टेंशन की बात नहीं होती है। नेक्स्ट इंपॉर्टेंट क्वेरी ये है कि एटीसी का डिडक्शन, जो आपको इनकम टैक्स में डेढ़ लाख, वन लाख फिफ्टी थाउजेंड रुपीज का डिडक्शन मिलता है, उसके लिए ईएलएसएस बेटर है या पीपीएफ? मैं पर्सनली ये बिलीव करता हूं कि ईएलएसएस और पीपीएफ को हमें ज्यादा कंपेयर नहीं करना चाहिए। एक डेट का प्रोडक्ट है और दूसरा इक्विटी का प्रोडक्ट है, दोनों के दोनों बेहतरीन प्रोडक्ट है। अगर आपके पोर्टफोलियो में इक्विटी कम है तो आप ईएलएसएस में इन्वेस्टमेंट कर सकते हैं। अगर आपके पोर्टफोलियो में ऑलरेडी इक्विटी का अच्छा हो गया और आप थोड़ा डेट में इन्वेस्टमेंट करना चाहते हैं तो ट्रेडिशनल मैनर में PPF best mode of investment हो जाता है। दोनों ही अच्छा है, डिपेंड करता है पर्सन टू पर्सन कि आपका पोर्टफोलियो किस तरीके से स्ट्रक्चर हो रखा है। नेक्स्ट इंपॉर्टेंट क्वेरी ये आ रही है कि आप इसे चेकआउट कर सकते हैं, क्या हम एक ही बैंक अकाउंट से मल्टीपल नाम से अप्लाई कर सकते हैं? आप कर सकते हो, बट हमेशा बेटर ये रहता है कि जिसका बैंक अकाउंट है उसी बैंक अकाउंट से आप उसी होल्डर के लिए डीमैट में अप्लाई कर दीजिए, तो वो ऑलवेज बेटर हो जाता है। हम ipo की बात कर रहे हैं। फाइनली बात करी जाए ROLEX RINGS के सब्सक्रिप्शन की, आप इधर चेकआउट कर सकते हैं क्यूआईबी 143 टाइम से ज्यादा ओवर सब्सक्राइब हुआ है, एचएनआई कैटेगरी 360 टाइम्स से ज्यादा ओवर सब्सक्राइब हुआ है, रिटेल कैटेगरी भी 25 टाइम्स के आसपास सब्सक्राइब हुआ है। अगर बात करी जाए रिटेल कैटेगरी में 18 में से एक अलॉटमेंट हमें मिलने वाला है, मतलब इस ipo में वापस से अलॉटमेंट मिलना डिफिकल्ट हो जाएगा। आज के दिन का ग्रे मार्केट प्रीमियम भी बढ़ चुका है और ऑलमोस्ट 50% के ऊपर जा चुका है, जो आपके लिए और हमारे लिए पॉजिटिव हो जाता है। अब चलते हैं नेक्स्ट सेगमेंट पे, जिसका नाम है स्टॉक्स इन फोकस। अगर अभी तक आपका डीमैट नहीं है तो डिस्क्रिप्शन में डीमैट अकाउंट ओपनिंग्स और प्राइवेट चैनल पर जुड़ने का प्रोसेस मिल जाएगा, वरना लगी उसूल तो आप ज्वाइन बटन membership भी कंसिडर कर सकते हैं। Secret of money making batch का लिंक डिस्क्रिप्शन में, वो होता है दो दिन का बैच, बट असली मजा आता है बैच खत्म होने के बाद जब आप लाइव मार्केट में चीजों को सीखते हो और प्रैक्टिकली अप्लाई करते हो। देखिए, एक तो ये बात हो गई कि हमने दो दिन का सेशन अटेंड किया, मेन मुद्दे की बात ये हुई कि सेशन अटेंड करने के बाद जो हमने अटेंड किया है उसको क्या हम अप्लाई कर पा रहे हैं। उसके लिए हमने एक प्राइवेट Telegram Channel बना रखा है सारे के सारे बैच पार्टिसिपेंट्स का, जिसमें एक एग्जाम्पल आपको देने की कोशिश करता हूं, आरती इंडस्ट्रीज, बिकॉज ये अनंत बाय में आया था, ये मेरा पर्सनल इंडिकेटर है। पिछले छह महीने में सिर्फ और सिर्फ आठ से दस स्टॉक अनंत बाय में आए और हर ने दस परसेंट के ऊपर के रिटर्न्स दिए।
कब बाय करना है, कैसे मैं यूज कर रहा हूं, आप इधर चेकआउट कर सकते हो, उसको हम स्टडी करने की कोशिश करते हैं। इसीलिए अगर आप secret of money making batch attend करते हो, बाद में आपको भी स्टडी करने के लिए रेडी होना जरूरी हो जाता है। सबसे पहला स्टॉक जो रडार पे है वो है दीपक नाइट्रेट। 1900 के आसपास कितनी बात हुई थी, आप टिकट ऐप पे चेकआउट कर सकते हैं। अब 2000 के लेवल पे मैं पर्सनली ट्रेल करने वाला हूं। नेक्स्ट इंपॉर्टेंट स्टॉक जो कुछ दिन पहले ही बात हुई थी, आप में से कुछ जनों ने यह भी कहा कि आनंद दो दिन हो गए ये चला नहीं, क्या हुआ? आज आप चेकआउट कर सकते हो लॉरस लैब 648 के लेवल तक पहुंच चुका था, अब 630 के लेवल से आराम से ट्रेल करा जा सकता है। फाइनली एक स्टॉक जिसको हम इमीडिएट रडार पर रख सकते हैं उसका नाम है आईयूएल केमिकल्स। 664 से लेकर 670 के बीच में एक छोटी सी कंसोलिडेशन की रेंज है, 660 से 670 की हम रेंज बोल सकते हैं। कभी भी ये 670 की रेंज को तोड़ के ऊपर जाए तो हमारी स्पेशल रडार पे आ जाना चाहिए, ये इमीडिएटली रडार वाला स्टॉक हो जाता है। अब चलते हैं नेक्स्ट सेगमेंट पे जिसका नाम है general market trend. General market trend अभी भी अप ट्रेंड में है, पर अभी इस अप ट्रेंड वाले मार्केट में हमेशा कोई स्टॉक जो सपोर्ट पे जा रहा है हम उसे बाय कर रहे हैं तो हमारा risk to reward ratio better हो पा रहा है। अब चलते हैं फाइनल सेगमेंट पे जिसका नाम है एक्सपेक्टेशंस फ्रॉम टुमारो's मार्केट। सबसे पहले कॉल का highest interest 15,800, second highest interest 16,000 और थर्ड हाईएस्ट इंटरेस्ट 16,500। अभी तक कॉल राइटिंग हैवी नहीं हुई है तो हमें थोड़ा सा वेट करना पड़ेगा, पर एज सच 15,950 से लेकर 16,000 की रेंज एक रेजिस्टेंस होने वाली है। सपोर्ट की बात करें तो पुट का highest interest 15,000, second highest interest 15,800 और थर्ड हाईएस्ट इंटरेस्ट 15,500 पे एक मेजर पुट राइटिंग हो चुकी है 15,800 पे। हमें मंडे को यह देखना बहुत इंपॉर्टेंट है क्या मार्केट वापस से 15,800 के लेवल को सस्टेन कर पाता है या नहीं। अगर नहीं कर पाया तो जिन्होंने भी पुट राइटिंग करी है वो ट्रैप हो जाएंगे और मार्केट के नीचे का मोमेंटम भी क्विक हो सकता है। पुट कॉल रेशियो 1.20 के आसपास है, काफी कंफर्टेबल हो चुका है। अब मार्केट की मूवमेंट की बात करें ना, मंडे को पहले एक घंटा थोड़ा सा वेट एंड वॉच करना काफी जरूरी हो जाता है। पहले एक घंटे का हाई एंड लो दोनों बहुत इंपॉर्टेंट होने वाला है और जिस साइड भी करता है उस साइड हमें ध्यान लगाना जरूरी हो जाता है। ओवरऑल मार्केट की बात करी जाए तो एज सच कोई टेंशन की बात नहीं है, पर आपको स्टॉक स्पेसिफिक काम करना और बहुत ज्यादा ओवर एग्रेसिव नहीं होना बहुत इंपॉर्टेंट हो जाता है। अभी ये जो मार्केट है ना, क्योंकि नेक्स्ट वीक बहुत ज्यादा आईपीओस भी है, ओवर चार आईपीओस हमारे पास आने वाले हैं नेक्स्ट वीक में, सारा का सारा फोकस शिफ्ट हो जाएगा एक बार के लिए आईपीओस के ऊपर, इसीलिए बहुत ज्यादा ओवर एग्रेसिव होकर काम करना भी बैकफायर कर सकता है। कंट्रोल्ड क्वांटिटीज में अगर सेलेक्टिवली काम किया जाए तो एज सच कहीं भी कोई टेंशन की बात नहीं होती। थोड़ा बहुत उतार चढ़ाव जिस लेवल पे हम आज के दिन है वहां पे होना बट ऑब्वियस है, आपको इससे फ्रेंडशिप करनी ही पड़ेगी। अगर ये वीडियो अच्छा लगे तो लाइक करे बिना मत जाइएगा, चैनल को सब्सक्राइब बेल आइकन क्लिक नहीं किया तो कोई इंपॉर्टेंट वीडियो मिस हो जाएगा। एज सच मार्केट में कोई भी टेंशन की बात नहीं है, पर थोड़ी सी क्वांटिटीज कंट्रोल कर देंगे तो हम हमारी पोजीशंस के बेटर कंट्रोल में आ जाएंगे। Happy investing and I will see you very soon.